Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड रीडिंग लेकर आई हूँ जो कि जून 2023 के लिए है। आज की रीडिंग पाइसेस यानी कि Meen Rashi वाले लोगों के लिए है। ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है, सो ये रीडिंग आपके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट ज़रूर होगी। अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। इस रीडिंग को आप सन राइजिंग, मून राइजिंग या वीनस राइजिंग के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप इस रीडिंग को अपने असेंडेंट यानी कि लग्न के थ्रू देख रहे हैं तो जो भी मून साइन आपका ज़ोडिएक है उस रीडिंग को देखना मत भूलिएगा फॉर फाइनल डिटेल्स। सो आइए जानते हैं पाइसेस पीपल, ये जून का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। ये जून का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में पाइसेस पीपल आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। ये जून का महीना जनरल एनर्जीज की टर्म्स में आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। The next card is two of fire का कार्ड है। The next card is eight of swords का कार्ड है। The next card is the magician का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is the empress का कार्ड है। The next card is page of cups का कार्ड है। The next card is the wheel का कार्ड है। And bottom of the deck पर द एम्परर का कार्ड है। इस महीने में पाइसेस पीपल आपकी एनर्जी के अंदर आप खुद एक डिफरेंस महसूस करेंगे। आपकी लाइफ की सबसे बड़ी ट्रांसफॉर्मेशन इसी महीने में होती हुई मुझे यहाँ पर नजर आ रही है। एक ऐसी ट्रांसफॉर्मेशन जिसकी ज़रूरत आपको इस टाइम पर सबसे ज़्यादा है।
आपकी लाइफ के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें आपके सामने आएंगी जिनका सामने आना अब आपके लिए बेहद ज़रूरी है। आप प्रोक्रास्टिनेशन की एनर्जी से बाहर निकलते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। आपका जो भी ओल्ड बिलीफ सिस्टम है वो ख़त्म होगा। अगर आप उसे ख़त्म नहीं करेंगे तो डिवाइन की तरफ से आपको ऐसे ट्रिगर्स मिलेंगे कि वो जो आपका बिलीफ सिस्टम है वो आपको चेंज करना ही पड़ेगा। तो आपकी लाइफ के ऑलमोस्ट हर एक स्पेयर में मैं ये ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी महसूस कर पा रही हूँ। यहाँ पर टू ऑफ वैंड्स का कार्ड है, टू ऑफ फायर का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में जो भी डिसीजंस आप बनाएंगे अपने फ्यूचर को दिमाग में रखते हुए आपको डिसीजन बनाने हैं। अपनी लाइफ में नेक्स्ट स्टेप्स लीजिएगा। आपको इस मंथ में बोल्ड और एम्बिशियस चॉइसेस बनानी पड़ेंगी। इस मंथ में अगर आप किसी के साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, चाहे पर्सनली हो चाहे प्रोफेशनली हो, आप कर सकते हैं। उस पर्सन के साथ आपको पार्टनरशिप करनी है जो पर्सन आपके ड्रीम्स को शेयर कर सकता है, जिसके ड्रीम्स आपके ड्रीम्स जैसे हों। ठीक है, इस मंथ में आप मुझे अपनी प्लानिंग बहुत अच्छे तरीके से करते हुए नजर आ रहे हैं। इस मंथ में आगे बढ़ना है, किसी भी चीज़ से घबरा कर रुकना नहीं है। यहाँ पर एट ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। इस मंथ में ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है, ये व्हील का कार्ड है, ये ये इंडिकेट कर रहा है कि आपकी लाइफ के अंदर जो भी डिले, पोस्टपोनमेंट की एनर्जी है वो ख़त्म होने वाली है। अब आपको आपकी लाइफ के अंदर डिले का सामना नहीं करना पड़ेगा इस मंथ में तो स्पेशली। ठीक है, आपकी लाइफ में अनएक्सपेक्टेडली प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा होगी। आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज आता हुआ नज़र आ रहा है। इस मंथ में आप कोई नया व्हीकल लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। अब जब ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है तो ये जो आपके अंदर एनर्जी है ना कि आप फंसे हुए हैं, आप इस प्रॉब्लम से निकल नहीं सकते हैं, वो लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस की वजह से हो रही है। वो लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस अब ख़त्म हो जाएगा। आप कॉन्फिडेंट एनर्जीज के अंदर एंटर करने वाले हैं एंड आप अपनी लाइफ को पूरे तरीके से खुद बदलेंगे। आपको पहले डर लग रहा था कि आपको एक्शन लेना चाहिए अपनी लाइफ में कि नहीं लेना चाहिए, बट इस मंथ में अंदर से आपको आवाज़ आएगी कि आपको अपनी लाइफ के लिए एक्शन लेना है। आपको अपनी लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद उठानी है इस मंथ में। ओके, देखिए ये मंथ एक्शन का मंथ है। अपना टाइम मत वेस्ट कीजिएगा किसी भी चीज़ को लेकर। ये महीना है जब आप अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। आप जो भी प्रोजेक्ट्स अपने दिमाग में लेकर चले हुए हैं जो कि क्रिएटिविटी के साथ आप उन्हें पूरा कर सकते हैं, उन प्रोजेक्ट्स को आपको इस मंथ में पूरा करना है। आपकी लाइफ में आपको अबंडेंस मिलती हुई नज़र आ रही है, प्रॉस्पेरिटी मिलती हुई नज़र आ रही है। अगर आप एक पाइसेस वुमेन हैं और कंसीव करना चाहते हैं तो इस मंथ में उस चीज़ के चांसेस बहुत ज़्यादा है। ठीक है, यहाँ पर पेज ऑफ कप्स का कार्ड है। इस मंथ में आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव रहने वाले हैं।
आपसे क्रिटिसिज्म बर्दाश्त नहीं होगा। अगर कोई पर्सन आपको क्रिटिसाइज करेगा तो आप वो चीज़ बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आपकी लाइफ के अंदर इमोशंस की टर्म्स में इस मंथ में जो भी चेंजेस होंगे वो चेंजेस ना तो आपने सोचे हैं और उन चेंजेस को लेकर आप बहुत ज़्यादा इनएक्सपीरियंस्ड हैं। इस मंथ में आपको रिलेशनशिप के रिगार्ड में कोई मैसेज मिल सकता है, ठीक है। आप किसी नए पार्टनर से मिल सकते हैं। इस मंथ में आपको सोशल इनविटेशन मिलेगी, आप किसी सोशल इवेंट पर मुझे जाते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर आप स्पिरिचुअली एक्टिव हैं तो आपकी साइकिक एबिलिटीज़ यहाँ पर बढ़ती हुई नज़र आ रहे हैं। इस महीने में आप अपनी लाइफ को उस तरह का बना पाएंगे जिस तरह से आप अपनी लाइफ को बनाना चाहते हैं। आपको ऐसा लगेगा कि आप इतने टाइम से अपने आप को अंडर एस्टिमेट ही कर रहे थे। आपको ये महसूस होगा कि सपनों को साकार करने के लिए सपने देखने ज़रूरी होते हैं। अगर आप किसी भी चीज़ पर यकीन करें तो आप उन चीज़ों को कर भी सकते हैं। तो यहाँ पर आप अपनी लाइफ को अपने तरीके से मुझे फ्रेम करते हुए नज़र आ रहे हैं। ओके, यहाँ पर the emperor का कार्ड है। इस महीने में आपकी अथॉरिटी बढ़ती हुई मुझे नज़र आ रही। आप लॉजिकली आगे की ओर बढ़ेंगे। आप अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज तरीके से आगे लेकर जाइएगा, आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। आपको आपकी लाइफ में जो सिचुएशन है आपकी उसका चार्ज खुद लेना है। अपनी लाइफ में एक लीडरशिप रोल आपको प्ले करना है। इस मंथ में जितना ज़्यादा डिसिप्लिन्ड होकर आगे की ओर बढ़ेंगे उतनी ही ज़्यादा सक्सेस आपको इस मंथ में मिलेगी। और अपने ऊपर ईगो को हावी मत होने दीजिएगा। अगर ईगो आपके ऊपर हावी हो गया तो आप किसी को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे और आपकी एनर्जीज कब खुद लोअर हो जाएंगी, इतनी अच्छी एनर्जीज के बावजूद भी आपको पता भी नहीं लगेगा, ठीक है। तो अपनी एनर्जीज का सही उपयोग करना है, सही डायरेक्शन में आपको उनको चैनलाइज करना है। सो I hope आपको आपकी जनरल एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी पाइसेस पीपल। अब हम देखते हैं ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में आपकी लव लाइफ किस तरह की होगी पाइसेस पीपल, ये महीना आपकी लव लाइफ के लिए किस तरह का रहने वाला है। इस महीने में अपनी लव लाइफ के अंदर आप क्या चेंजेस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस जून के मंथ में आपकी लव लाइफ के अंदर क्या चेंजेस होने जा रहे हैं, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर पहला कार्ड है टेन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card over here is four of fire का कार्ड है। The next card is four of pentacles का कार्ड है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। फाइव ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card over here is nine of swords का कार्ड है and bottom of the deck पर रिन्यूअल का कार्ड है।
सो, सबसे पहले हम उनके बारे में बात करेंगे पाइसेस पीपल जो लोग अपने पार्टनर के साथ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं। देखिए, इस मंथ की स्टार्टिंग में जब जून का महीना शुरू होगा, आपको आपकी लव लाइफ को लेकर कुछ भी क्लैरिटी नहीं मिलेगी। आपको ऐसा लगेगा कि आप जितने मर्जी प्रयास अपने इस रिलेशनशिप के लिए कर लें, इस रिलेशनशिप में कुछ भी आपको सामने से आपके पार्टनर क्लियरली नहीं कहने वाले हैं, उनकी तरफ से आपको क्लियर रिस्पॉन्सेज नहीं मिल सकते हैं। आपको ऐसा ही महसूस होगा और ये चीज़ आपके अंदर बहुत ज़्यादा सफोकेशन पैदा करेगी। ठीक है, आपको ऐसा महसूस होगा कि आप इतना सब कुछ अपने पार्टनर के लिए करते जा रहे हैं, आप उनकी वेट कर रहे हैं, इस रिलेशनशिप को रिन्यू करना चाहते हैं आप, लेकिन वो बहुत ज़्यादा सेल्फिश हैं, वो अपने बारे में सोच रहे हैं, वो आपके जज्बातों की तो बिल्कुल भी केयर नहीं कर रहे हैं। आपको ऐसा फील होगा। कहीं से आपको कुछ ऐसा भी पता लगने वाला है कि आपके पार्टनर ने आपको चीट किया है, आपके पार्टनर ने आपको बैकस्टैब किया है। वो जो चीटिंग एनर्जी है वो बहुत खुलकर आपके सामने आती हुई नज़र आ रही है। वो जो सच आपके सामने आएगा ना, वो सच आना भी ज़रूरी है और उस सच के साथ जुड़ा हुआ एक और सच है जिसे आपको पहचानना ज़रूरी है। ठीक है, अगर तो आप उस सच को पहचान लेंगे तो ये जो भी आप दोनों के बीच में ये डिफ़िकल्ट सिचुएशन बनी हुई है, इस सिचुएशन को आप खुद ख़त्म कर लेंगे। जो लोग उस सच को नहीं पहचानेंगे, इस चीटिंग एनर्जी के साथ एक और जुड़े हुए सच को जो लोग नहीं पहचानेंगे, उनके केस में प्रॉब्लम ये होने वाली है कि आप इस रिलेशनशिप से मूव ऑन कर जाएंगे और आप अपने करियर के ऊपर फोकस करेंगे। ठीक है, इस महीने में अगर मैं आपकी लव लाइफ की एनर्जी देखूं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप रातों को सोने ही नहीं वाले हैं, क्योंकि आपको नेगेटिव थॉट्स अपने रिलेशनशिप के रिगार्ड में बहुत ज़्यादा परेशान करेंगे, जिसकी वजह से आप घबराए रहेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि आपका यूज़ किया गया है। जब इस सच को समझेंगे ना कि आपके पार्टनर की ये जो बैक स्टैबिंग एनर्जीज बनी वो क्यों बनी, तो आपको ये चीज़ समझ आएगी कि इस रिलेशनशिप को अभी भी बचाया जा सकता है, इस रिलेशनशिप को इम्प्रूव किया जा सकता है। जो लोग इस रिलेशनशिप की इम्प्रूवमेंट की ओर बढ़ेंगे, इस महीने में आपके पास मौका होगा इस रिलेशनशिप को रीन्यू करने का। और जो लोग मूव ऑन कर जाएंगे इस रिलेशनशिप से, आप अपनी लाइफ में अगले साइकिल की ओर बढ़ेंगे, आप फिर इस रिलेशनशिप में दोबारा कभी एंटर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, जो इस रिलेशनशिप को अपना मानेंगे, वो अगर इस रिलेशनशिप पर काम करेंगे तो इस रिलेशनशिप को आप एक इसकी फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचा सकते हैं। चॉइस आपके पास है, ईश्वर आपको चॉइसेस देते हैं, कौन सी चॉइस आपको ऑप्ट करनी है यह आपके ऊपर निर्भर करता है। अब हम उन लोगों की बात करते हैं जो लोग अपने पार्टनर के साथ कॉन्टैक्ट जोन में हैं। इस मंथ में आप अपने पार्टनर से टाइम मांगेंगे, आप अपने पार्टनर से कन्वर्सेशन करने की कोशिश करेंगे। आप उन्हें ये कहेंगे कि उन्हें आपको वक्त देना चाहिए, इस रिश्ते को नर्चर करना चाहिए, लेकिन आपके पार्टनर का बिहेवियर आपकी समझ में नहीं आएगा। आप ये महसूस करेंगे कि आप तो अपने इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहते हैं, अगर आप मैरिड हैं तो आप अपनी फैमिली आगे बढ़ाना चाहते हैं, अगर आप अनमैरिड हैं तो इस रिश्ते को मैरिज की ओर लेकर जाना चाहते हैं। और जब भी आप ऐसी बात करते हैं तो आपके पार्टनर आपसे भागना शुरू कर देते हैं। आपको ये चीज़ फील होगी और ये चीज़ जब आप अपने पार्टनर से क्वेश्चन करेंगे तो वो ये कहेंगे कि वो बहुत बिजी हैं, उनके पास अभी रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करने के लिए टाइम नहीं है। आपको तब अपने पार्टनर के ऊपर बहुत ज़्यादा शक होगा और शक करना भी चाहिए, क्योंकि उस टाइम पर आपके पार्टनर आपसे कुछ बात छुपा रहे होंगे, क्योंकि ये जो काम का बहाना है ना, ये सिर्फ बहाना है। आपके पार्टनर आपसे सच में कुछ छुपाने वाले हैं। तो इससे पहले कि आपके पार्टनर इस रिश्ते को किसी के इन्फ्लुएंस में आकर ख़त्म कर दें, आपको उस रूट कॉज तक पहुंचने की ज़रूरत है और फिर उस रूट कॉज के ऊपर काम भी करना है। ऐसा नहीं कि अगर आपको पता लग गया है कि आपके पार्टनर किसी के बहकावे में आ गए हैं, आपसे अलावा उनका किसी और के साथ कोई और रिलेशनशिप डेवलप हो गया है, तो आप अपने पार्टनर को छोड़ दें। ऐसा नहीं करना है, क्योंकि उसके पीछे कोई कारण है। ठीक है, उस कारण को समझने की कोशिश करनी है और उसके बाद अपने इस रिलेशनशिप को रीन्यू कीजिएगा। आपको रीज़न भी पता लग जाएगा, आपको आपके पार्टनर की मजबूरी भी समझ आ जाएगी और आप अपने पार्टनर को इस इल्यूजन की एनर्जी से भी बाहर निकाल सकते हैं। इस तरह की एनर्जीज इस महीने में आपके लिए चल रही है, इस एनर्जी का सही उपयोग कीजिएगा, अदरवाइज ये रिलेशनशिप शैटर करने में तो आपको एक मिनट भी नहीं लगेगा। और अगर आपने अपने पार्टनर के इस छुपे हुए राज को नहीं पहचाना तो अगले महीने में आपके पार्टनर खुद ही आपसे ये रिश्ता ख़त्म कर देंगे। तो इसलिए ध्यान रखिएगा। हो सकता है इस महीने के एंड में कर दें, लेकिन आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। ओके, अब हम बात करते हैं जो लोग सिंगल हैं, इस महीने में आपकी मैरिज फिक्स होती हुई नज़र आ रही है। कोई नया पर्सन आपकी लाइफ में आएगा। ये पर्सन जो आपकी लाइफ में आने वाला है ये कोई लव मैरिज के रूप में नहीं आएगा, ये कोई अरेंज्ड प्रपोजल आप तक पहुंचेगा, आपकी फैमिली के थ्रू पहुंचेगा, किसी ऐसे कॉमन फ्रेंड के थ्रू, मतलब जो आपका कोई फैमिली फ्रेंड होगा उसके थ्रू ये प्रपोजल आप तक आने वाला है। आप बहुत ज़्यादा अचंभित होंगे कि अचानक से ये प्रपोज़ल किस तरह से आ रहा है, बट ये प्रपोज़ल आएगा, ठीक है। और आपको ये प्रपोज़ल एक्सेप्ट करना है, क्योंकि ये पर्सन जो भी आपकी लाइफ के अंदर आने वाला है, ये पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी साबित होगा। और इस पर्सन के जो ज़ोडिएक साइंस मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं वो है एक्वेरियस, जेमिनी, लिब्रा, ठीक है। तो इस पर्सन को अपनी लाइफ में आने दीजिए, इस पर्सन के साथ आप मैरिज की एनर्जीज की ओर बढ़िएगा, आपकी लाइफ बहुत ही अच्छी रहेगी। So I hope single people आपको भी ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अब हम देखते हैं पाइसेस पीपल, ये महीना आपके करियर, आपके फाइनेंसेस, आपकी जॉब, आपके बिजनेस के लिए किस तरह का रहने वाला है। जून के महीने में आपके बिजनेस, आपके करियर, आपके फाइनेंसेस की एनर्जी किस तरह की रहने वाली है, आइए जानते हैं। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर थ्री ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card is nine of fire का कार्ड है। The next card is king of pentacles का कार्ड है। टेन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card over here is five of pentacles का कार्ड है। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। द मून का कार्ड है। And bottom of the deck पर पेज ऑफ फायर का कार्ड है। सो पाइसेस पीपल, ये महीना आपके बिजनेस, आपके करियर, आपके जॉब, आपके फाइनेंसेस के अंदर भी एक ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आ रहा है। लेकिन ये ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जीज को एक्सेप्ट करना आपके लिए इतना ज़्यादा इजी नहीं रहने वाला है। उसका रीज़न है, मैं बता देती हूँ आपको कि क्या कारण है। देखिए, इस महीने में जब आप अपने करियर की ओर बढ़ने की कोशिश करेंगे ना, आपको एक नई डायरेक्शन नज़र आएगी। आप उस डायरेक्शन में बढ़ते हुए बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे, अपनी क्रिएटिविटी को पूरे तरीके से बाहर निकालने की कोशिश करेंगे, बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट रहेंगे। आपको ऐसा लगेगा कि अब आपको सब कुछ मिल गया है, आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ने वाले हैं, आप पूरे पैशन के साथ आप अपने लाइफ में आगे बढ़ेंगे, अपने करियर में आगे बढ़ेंगे, बट आपको ना उस तरह का कोई फल नहीं मिलेगा स्टार्टिंग में, ठीक है। उसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा डिसहार्टन महसूस करेंगे। आपको ऐसा महसूस होगा कि दिख कुछ और रहा है, हो कुछ और रहा है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। ये अपने पास्ट के फियर को आपको रिलीज़ करना है। दूसरी बात, इस महीने में किसी भी अपॉर्चुनिटी के पीछे इतनी बुरी तरह से नहीं भागना है कि आप अपने हेल्थ को हार्म कर लें, ठीक है। आपकी हेल्थ खराब हो सकती है, वो अपॉर्चुनिटी आपके हाथ में नहीं लगेगी, ठीक है, क्योंकि आपके लिए ईश्वर ने कुछ बेटर सोच कर रखा है। आपकी जो भी फाइनेंशियल सिचुएशन आज के टाइम पर चल रही है, कुछ डिफिकल्ट सिचुएशन क्रिएट हो गई है, वो सिचुएशन जून के महीने में ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। आप बहुत ही ज़्यादा इमोशनली डरे हुए रहने वाले हैं जून के महीने में। फुल मून, दो मून की एनर्जीज आपके करियर के ऊपर बहुत गहरा इम्पैक्ट डालेंगी, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो इसलिए उस टाइम पर आप कोई डिसीजन ना ही बनाए तो अच्छा है। आप अपनी मेहनत को प्रोटेक्ट करने की कोशिश इस महीने में करते हुए नजर आ रहे हैं। जो भी मेहनत आप अपने करियर के रिगार्ड में करेंगे उसे आप प्रोटेक्ट करने वाले हैं एंड आपको सफलता मिलेगी, हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी आपके करियर में, आपके बिजनेस में, आपके जॉब में, आपके करियर को लेकर जो भी आपके एस्पेक्ट्स हैं वो आप पूरे कर पाएंगे। लेकिन ये एक रोलर कोस्टर राइड रहने वाली है, इतना ज़्यादा स्मूथ नहीं होगा कुछ भी।
लेकिन फाइनली क्या चाहिए, इनकम का सोर्स बड़ा होना चाहिए, बट काम करते हुए वो इमोशनल कंटेंटमेंट आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि आपके अंदर एक इमोशनली डर लगा रहेगा कि पता नहीं आप अपनी लाइफ के अंदर आप भी करियर में स्टेबल हो भी पाएंगे कि नहीं। तो अपने डर को ओवरकम करने की कोशिश कीजिएगा। एनर्जीज तो अच्छी हैं, अगर कुछ ख़त्म हो रहा है तो नई चीज़ साथ के साथ ही स्टार्ट होगी। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी जॉब भी शिफ्ट हो सकती है, मतलब आप जॉब स्विच कर सकते हैं, आप अपनी प्रेजेंट जॉब को छोड़कर आप नई जगह पर जॉब के लिए जा सकते हैं। इस तरह की एनर्जीज भी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही हैं। सो आई होप आपको आपके करियर की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी पाइसेस पीपल। अब हम देखते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। पाइसेस पीपल, ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहेगा, आइए जानते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का रहने वाला है। पाइसेस पीपल, आइए जानते हैं ये महीना आपकी हेल्थ के लिए किस तरह का होगा। वैसे तो जो एक कार्ड निकल कर आया है वही सब कुछ कह रहा है। यहाँ पर द सन का कार्ड है, the next card is eight of pentacles का कार्ड है, द मून का कार्ड है, the sun and the moon. Okay, bottom of the deck पर अवेकनिंग का कार्ड है। देखिए हेल्थ तो आपकी इंप्रूव होगी, लेकिन रात की जो ओवर थिंकिंग है वो आपकी हेल्थ को डिस्टर्ब कर सकती है। आपको इस महीने में हेल्थ को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है, हेल्थ के ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। जितनी ज़्यादा मेहनत आप अपनी हेल्थ पर करेंगे उतनी ज़्यादा आपको इम्प्रूवमेंट देखने के लिए मिलेगी। अदरवाइज हेल्थ के रिगार्ड में आप स्टक महसूस करेंगे। आपको ये महसूस होगा कि आप जितनी मर्जी कोशिशें कर लें लेकिन हेल्थ में इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही, उसके पीछे कारण ये फुल मून नो मून की एनर्जी रहने वाली है। ठीक है, तो रात के टाइम पर ओवर थिंकिंग को अवॉइड करना है। रात के टाइम पर आपको वाइट कलर की चीज़ें नहीं खानी है, उससे भी आपकी हेल्थ खराब होगी। ठीक है, दूध पीना है, थोड़ी सी हल्दी डालकर पी लीजिए। ठीक है, तो इस तरह से आपको अपनी हेल्थ को खुद में चैनलाइज करने की ज़रूरत है। एंड ब्लड रिलेटेड अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है इमीडिएटली डॉक्टर को दिखाइएगा। सो आई होप आपको आपकी हेल्थ के रिगार्ड में भी एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी पाइसेस पीपल। आइए अब हम देखते हैं ये महीना आपके फ्यूचर इन्वेस्टमेंट और हाउसिंग के लिए किस तरह का रहेगा। क्या इस मंथ में आप फ्यूचर में इन्वेस्ट कर सकते हैं? क्या इस मंथ में आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? क्या इस मंथ में आपको आपके फ्यूचर में इन्वेस्ट करना चाहिए? क्या इस मंथ में आप अपना ड्रीम हाउस बना पाएंगे? यहाँ पर पेज ऑफ फायर का कार्ड है, द मैजिशियन का कार्ड है, यहाँ पर यहाँ पर थ्री ऑफ फायर का कार्ड है, The next card is renewal का कार्ड है। The next card over here is nine of pentacles का कार्ड है। नाइन ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। The next card is knight of swords का कार्ड है। बॉटम ऑफ द डेक पर नाइट ऑफ फायर का कार्ड है। अगर हम बात करें इस मंथ में फ्यूचर इन्वेस्टमेंट की और हाउसिंग की, तो इस मंथ में डेफिनेटली आपको फ्यूचर में इन्वेस्ट करना चाहिए। मनी की टर्म्स में आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। बट मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा टेंशन में रहेंगे। एक मन आपका ये होगा कि आपको इन्वेस्टमेंट तो करनी है, दूसरी साइड आप ये सोचेंगे कि नहीं, अगर इस टाइम पर इन्वेस्टमेंट की तो आपके पैसे डूब जाएंगे। पहले तो ये थॉट्स को आपको ओवरकम करना है, ठीक है। पूरे पैशनेट होकर आपको इन्वेस्टमेंट इस मंथ में करनी है। कॉन्फिडेंस अगर होगा तभी इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। ये इन्वेस्टमेंट का कोई आइडिया आपको आसपास वाला कोई इंसान दे सकता है, उस आइडिया को आप एक्सेप्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको इस मंथ की की गई इन्वेस्टमेंट फ्यूचर के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगी, ठीक है। तो उस तरीके से चीज़ों को सोच के कीजिएगा। इस मंथ में आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं। अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कर सकते हैं। एफडी बनाना चाहते हैं, बना सकते हैं। क्रिप्टो में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, डेफिनेटली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब अगर हम बात करें आपके लैंड में इन्वेस्टमेंट की, डेफिनेटली आप लैंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बट लैंड ऐसा लीजिएगा जहां पर कोई कंट्रोवर्सी इन्वॉल्व ना हो, मतलब इन्वेस्टिगेशन करने के बाद आपको लैंड लेना है, ठीक है। आप अपना ड्रीम हाउस इस मंथ में बना सकते हैं। आप कोई फ्लैट लेना चाहते हैं, कोई घर लेना चाहते हैं, कोई मकान लेना चाहते हैं, जैसी भी प्रॉपर्टी आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। लैंड लेकर रखना चाहते हैं आप डेफिनेटली रख सकते हैं। आप शॉप लेना चाहते हैं, गैराज लेना चाहते हैं, डेफिनेटली ले सकते हैं, बट ऐसी जगह पर लीजिएगा जहां पर फ्यूचर में आपको फ़ायदा हो। फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हुए फैसला बनाइए, ठीक है। सो आई होप आपको आपकी इन्वेस्टमेंट की एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी। अब हम देखते हैं जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, पाइसेस पीपल, आपके लिए एनर्जीज किस तरह की होंगी। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए इस मंथ की एनर्जीज किस तरह की रहने वाली है। जून का महीना आपके लिए किस तरह का होगा। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये मंथ किस तरह का होगा। यहाँ पर द हाई प्रीस्टेस का कार्ड है, नाइन ऑफ फायर का कार्ड है। The next card is eight of fire का कार्ड है। The next card is page of swords का कार्ड है। The next card is two of swords का कार्ड है। The next card is seven of cups का कार्ड है। The next card is release का कार्ड है। And bottom of the deck पर किंग ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, ये महीना काफ़ी फेवरेबल आपके लिए नहीं है।
ठीक है, इस महीने में मुझे आप बैलेंस्ड बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे हैं। अगर पास्ट में आपने यही कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दिया है तो आपके दिमाग में सिर्फ एक ही बात होगी कि आपका पहले एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ, अब भी शायद आपका ये एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा। आप बहुत ही ज़्यादा इल्यूजन की एनर्जीज में रहेंगे। आपको ये चीज़ समझ नहीं आएगी कि पढ़ाई करनी है तो करनी किस तरह से, आपका मन नहीं करेगा पढ़ाई करने का। आपको जबकि बहुत सारी चीज़ें आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आती होंगी, लेकिन फिर भी आपको ऐसा लगेगा कि नहीं, आप इतनी तैयारी कर ही नहीं पाए हैं। आप क्रॉस रोड की सिचुएशन पर रहेंगे, इनडिसीजन की एनर्जीज में रहेंगे अपनी पढ़ाई को लेकर। आपको ऐसा लगेगा कि आपके आसपास वाले लोग भी अब आपको निकम्मा समझते हैं, वो भी नहीं चाहते हैं कि आप पढ़ाई करें और आप अपने आप को प्रोटेक्ट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। देखिए, इस महीने में आपको किसी से गाइडेंस लेने की ज़रूरत है। आपके कोई ट्यूशन टीचर हैं या आपके पेरेंट्स हैं, उनसे गाइडेंस लीजिए कि आपको किस तरह से पढ़ाई करनी है और अपने लॉजिक्स का इस्तेमाल मत कीजिएगा, क्योंकि आपके लॉजिक्स आपकी पढ़ाई में चलते हुए मुझे इस मंथ में नज़र नहीं आ रहे हैं। तो किसी अच्छे गाइड से गाइडेंस लेकर फिर पढ़ाई कीजिए और अपनी इस इल्यूजन की एनर्जी से बाहर निकलिएगा। अपने आसपास वाले लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप किस कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं। अगर आप सामने वाले पर्सन से ऐसी कोई भी बात शेयर करने वाले हैं तो आपको आपकी पढ़ाई के अंदर रुकावटों का ही सामना करना पड़ेगा। तो चॉइस आपकी अपनी है। और ये जो पुराना जो आपका है कि आप एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाए थे, उस पैटर्न को आपको अपने दिमाग से निकालना पड़ेगा। हो सकता है दो बार ना हुआ हो, ये तीसरी बार हो और क्या पता हो जाए। इतना कॉन्फिडेंस तो आपको लेकर ही चलना पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको एक साथ करने की ज़रूरत है। मल्टीटास्किंग कीजिएगा, आप एग्ज़ाम क्रैक कर पाएंगे। ठीक है, सो आई होप आपको भी ये एनर्जीज क्लियर हो गई होंगी जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं। सो, आइए अब हम देखते हैं कि इस मंथ में आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं। Pisces people, what should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाए? What should be your mode of action? आपको क्या मोड ऑफ एक्शन फॉलो करना है जिससे कि आपकी एनर्जीज और पॉजिटिव हो जाएं? तो दो कार्ड्स निकल कर आए हैं। श्री राधा का कार्ड है, ग्रीन तारा माँ का कार्ड है। The next card over here is sacred self का कार्ड है। द नेक्स्ट कार्ड इज माँ काली का कार्ड है। The next card over here is ascension का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर कॉस्मिक गेटवे का कार्ड है। सो, इस मंथ में, जून के महीने में आपकी लाइफ के अंदर बहुत सारी ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी चलने वाली है, वो आपने सारी एनर्जीज में देख ही लिया है। सो, ये जो चेंजेस आपके अराउंड हो रहे हैं उसे समझने में माँ काली आपकी मदद करेंगी। तो इस पूरे मंथ में, जून के महीने में आपको माँ काली की आराधना करनी है ताकि आप अपने फियर को ओवरकम कर पाएं। और सैटरडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। एंजलिक गाइडेंस मेरे दूसरे channel soul divine journey tarot पर आती है। उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। ठीक है, द नेक्स्ट इज यहाँ पर श्री राधा का कार्ड है। इस मंथ में आपको मेडिटेट ज़्यादा करना है। आपने अपनी लाइफ के अंदर अपना ही एक पार्ट खो दिया है और अगर कहूँ तो आपका जो इमोशनल हिस्सा है वो आप खो चुके हैं। ठीक है, तो अपने इस लॉस्ट पार्ट को आपको रीडिस्कवर करना है। आपको मेडिटेशन ज़्यादा करनी है और अपनी सोल के साथ एक ऐसा कनेक्शन बनाना है जिस तरह का कनेक्शन श्री राधा जी का श्री कृष्ण जी के साथ है। ठीक है, यहाँ पर ग्रीन तारा माँ का कार्ड है। इस मंथ में आपको ये फील होगा कि आप प्रोटेक्टेड हैं। आपके कुछ कार्मिक कॉर्ड्स हैं जो इस मंथ में कटने वाले हैं। ठीक है, तो उन कार्मिक्स को रोकने की कोशिश मत कीजिएगा जो कार्मिक्स आपके जीवन से जा रहे हैं। आपको अपने आप को लिमिट नहीं करना है, ईश्वर पर भरोसा रखते हुए आगे की ओर बढ़ना है। और इस मंथ में आपको वेडनेसडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। यहाँ पर सेक्रेड सेल्फ का कार्ड है। आपको अपने गिफ्ट्स को पहचानना है। ईश्वर ने हर व्यक्ति को कोई ना कोई गिफ्ट ज़रूर दिया है। उस गिफ्ट को पहचानने का एक ही तरीका होता है जब आप अपनी सोल को बहुत अच्छे से समझ पाते हैं। तो उसके लिए आपको अपने हायर चक्रास पर मेडिटेट करने की ज़रूरत है। Third eye chakra, crown chakra पर मेडिटेट कीजिए और अपनी रिदम को यूनिवर्स के रिदम के साथ मैच कीजिए। यहाँ पर असेंशन का कार्ड है। देखिए, इस मंथ में आपको खुद को समझना बहुत ज़रूरी है। जिन सवालों के जवाब आप बाहर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं ना, उन सवालों के जवाब आपके अंदर ही हैं। और ये जो डार्कनेस आपको आपके अराउंड नज़र आ रही है वो आपके अराउंड नहीं है, वो आपके अंदर डार्कनेस है। लाइट भी अंदर ही है। जब तक लाइट को नहीं पहचानेंगे वो डार्कनेस जो है ना, ना तो अंदर से ख़त्म होगी ना बाहर से ख़त्म होगी। ठीक है, सो इस मंथ में आपकी असेंशन होने वाली है। इस असेंशन की एनर्जीज को आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। यहाँ पर कॉस्मिक गेटवे का कार्ड है। इस मंथ में आपके जो थॉट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा मैग्नेटिक और पावरफुल रहेंगे। आपके अराउंड मिरेकल्स होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, इसलिए सही थॉट्स का आपको चुनाव करना है।
आपको गलत थॉट्स का बिल्कुल भी चुनाव नहीं करना है। अगर आप नेगेटिव सोचेंगे तो आपकी लाइफ के अंदर नेगेटिव चीज़ें होनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है। सो आई होप आपको आपका मोड ऑफ एक्शन क्लियर हो गया होगा। वेडनेसडे और सैटरडे की जो मेरी एंजलिक गाइडेंस में मैं जो भी उपाय बताऊंगी वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। सो, आइए अब हम देखते हैं जून के महीने में पाइसेस पीपल डिवाइन आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, क्या ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, आइए जानते हैं। डिवाइन के क्या मैसेजेस हैं, क्या ब्लेसिंग्स हैं, क्या गाइडेंस है आपके लिए, आइए जानते हैं पाइसेस पीपल। सो, पहला कार्ड है यहाँ पर एम्ब्रेसिंग एंथुजियाज्म का कार्ड है। The next is regenerating rain का कार्ड है। The next card is mystic healer का कार्ड है। The next card is cleansing waters का कार्ड है। The next card is fogged in का कार्ड है। And bottom of the deck पर वॉयेज ऑफ द हार्ट का कार्ड है। सो डिवाइन आपको ये कहना चाहते हैं कि जब महीना स्टार्ट होगा जून का तो आपको कुछ भी क्लियर नजर नहीं आएगा। आपको ऐसा लगेगा कि धुंध छाई हुई है, आपको आपके थॉट्स में भी इवन क्लैरिटी महसूस नहीं होगी। ईश्वर आपसे ये कहना चाहते हैं स्लो चलिएगा, अपना वक्त लीजिएगा, ये धुंध डेफिनेटली छटेगी, ठीक है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस मंथ में आपको अपने आप को क्लेंस करना है, अपनी वाइब्रेंट लाइफ फोर्स को आपको पहचानना है, अपने आप को प्योरीफाई करना है, अपने अंदर जीने की एक जील पैदा करनी है, ठीक है। डिवाइन आपको ये कहना चाहते हैं कि इस मंथ में एक हीलिंग एनर्जी आपके अंदर खुद फ्लो करेगी और मुझे ऐसा लगता है कि शक्ति तत्व से वो हीलिंग फ्लो करेगी। तो उस एनर्जी को आपको एक्सेप्ट करना है। आप बहुत सारी चीज़ें अपनी लाइफ की खुद हील कर सकते हैं, ठीक है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अपने पास्ट को क्लियर कीजिए। जो पास्ट था वो पास्ट है, वो आपका फ्यूचर नहीं हो सकता। और अपने प्रेजेंट को हील कीजिए ताकि आप अपने ब्राइट फ्यूचर की ओर बढ़ पाएं। ये मैसेज है डिवाइन का आपके लिए। बहुत जल्द आपकी लाइफ के अंदर इतनी ज़्यादा खुशियां होंगी कि आप सबको चीख चीख कर बताएंगे कि किस तरह से डिवाइन ने आपको ब्लेसिंग्स दी हैं, किस तरह से आपके जीवन में हर एक चीज़ मैजिकली चेंज हुई है। ये ब्लेसिंग है डिवाइन की तरफ से आपके लिए। एंड यहाँ पर वोएज ऑफ द हार्ट का कार्ड है। डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं प्यार आपसे फ्लो करता है और आप तक फ्लो करता है, इसलिए जिस तरह की एनर्जीज आप यूनिवर्स की तरफ को डायरेक्ट करेंगे उसी तरीके की एनर्जीज आप तक मैनिफोल्ड होकर वापस आएंगी। इसलिए अपनी एनर्जीज को बहुत सही डायरेक्शन में सही तरीके से चैनलाइज कीजिएगा। So I hope Pisces people आज की रीडिंग आपको पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also.
अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है सोल मिस्टिक टैरो। उस चैनल पर मैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स, उनकी तरफ से आपके लिए उनके अनकहे जज्बात, येस और नो पेंडुलम रीडिंग्स, ऐसी सभी रीडिंग्स मैं अपना उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.